Hello guys, welcome back to AutoTuber. आज हम खड़े हैं सबसे ज़्यादा Value for money hatchback के सामने। Value for money कैसे है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। खास बात है इसका वेरिएंट जो कि है XM+S variant और ये CNG में है। इसकी लगभग एक्स शोरूम प्राइस आठ लाख पचासी हज़ार रुपये है। तो ओवरऑल इस प्राइस में क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं Altroz में और कैसे ये अपने सेगमेंट की सबसे बेस्ट कार है, लास्ट में उस वीडियो में इसके बात करने वाले हैं क्यों आपको Altroz प्रेफर करनी चाहिए इसके कंपटीशन की तुलना में। तो सबसे पहले मैं आपको इसका वॉक अराउंड दिखा देता हूँ। फ्रंट से शुरू करते हैं। यहाँ पे फ्रंट में आपको जो टॉप मॉडल वाला ये ग्लॉसी फिनिश है, इधर जो इसकी ह्यूमैनिटी लाइन है वो आपको देखने को मिलेगी, जिससे आपको ये समझ में नहीं आएगा कि ये लोअर मॉडल है। प्लस यहाँ पे आपको हेलोजन जो हेडलैम्प हैं वो देखने को मिल जाते हैं। हाई बीम और लो बीम दोनों अलग अलग दिए गए हैं। इधर आपको टर्न इंडिकेटर मिलेगा, साथ ही साथ पार्किंग लाइट है और क्रोम लाइन आपको यहाँ देखने को मिलती है। सामने टाटा का लोगो और यहाँ पे आपको पियानो ब्लैक फिनिश में इसकी ग्रिल मिलेगी। फ्रंट का लुक आपको समझ में नहीं आएगा कि ये बेस मॉडल है। यहाँ पे आपको जो फॉग लैंप है उसकी जगह मिलेगी, आप लगवा सकते हैं आफ्टर मार्केट या कंपनी से ही। नीचे आपको यहाँ ब्लैक कलर की ग्रिल देखने को मिल जाएगी। तो ये है ओवरऑल फ्रंट में इसका लुक। फ्रंट में आपको हेलोजन सारी चीज़ें मिलती हैं। अब बढ़ते हैं इसके साइड की लुक की तरफ। तो साइड में अगर बात करें इसके ORVM की, ब्लैक कलर का आपको ORVM मिलेगा, ग्लॉसी फिनिश में इसका ORVM मिलेगा जो कि टॉप मॉडल वाला फील देगा, काफ़ी अच्छा दिखता है। यहाँ पे आपको फेंडर में ही टर्न इंडिकेटर मिलेगा। मेन है इसके टायर्स अगर बात करें, इसमें आपको जो टायर साइज़ मिलती है वो one eighty five sixty R sixteen inch के इसमें आपको स्टील व्हील्स मिलेंगे जो कि व्हील कैप के साथ आते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, आपको व्हील कैप प्रोवाइड किया जाता है कंपनी की तरफ से। वहीं अगर बात करें इसके साइड के लुक के बारे में, तो यहाँ आपको पियानो ब्लैक कलर की ये जो स्ट्रिप दी गई है ये आप देख पाएंगे, ये काफ़ी अच्छी है। साथ ही साथ जो डोर हैंडल है ना वो आपको बॉडी कलर्ड मिल जाएंगे XM variant में, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। वहीं आपको जो सेकेंड डोर है ओपन करने के लिए यहाँ से मिलेगा, ब्लैक कलर में दिया गया है। प्लस यहाँ पे जो टाटा सेलिब्रेट कर रहा है, पचास लाख से भी ज़्यादा कार टाटा बेच चुका है इंडियन कार मार्केट में, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। एक वोकल फॉर लोकल चीज़ बहुत ज़्यादा बिक रही है। मेजर चीज़ जो इस वेरिएंट को काफ़ी Value for money बनाती है, इधर आइए मैं दिखाता हूँ। ये है इसका Sunroof. यहाँ पे जी हाँ Sunroof भी आपको देखने को मिलता है। जैसे कि ये XM+S variant जो बोल रहा हूँ वो इसीलिए है, S का मतलब Sunroof ही है। तो साइड में ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। तो अब मैं आपको इसका इंजन दिखा देता हूँ। तो आपको कुछ ऐसा इंजन आपको देखने को मिलता है। तो ये वही सेम 1.2 लीटर वाला इंजन है जो कि 72 bhp और 103 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। सेम वही इंजन है जो आपको देखने को मिलता है। iCNG मतलब जो सीएनजी टेक्नोलॉजी है उसमें इसे ट्यून कर दिया गया है। और iCNG टेक्नोलॉजी टाटा की ऐसी है, स्टार्ट आपकी कार जो है वो पेट्रोल में होगी और तुरंत स्विच हो जाएगी सीएनजी में। तो रियर में हम आ गए हैं। रियर में बताऊं तो यहाँ सबसे पहले सीएनजी की बैजिंग देखने को मिलती है और यहाँ पे कुछ ऐसा स्पॉइलर में फिनिश दी गई है जो कि अगेन पियानो ब्लैक है। ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना मिलेगा, हाई माउंटेड टेल लैंप यहाँ है और टाटा का लोगो बीच में, Altroz की बैजिंग इधर, और कोई भी कैमरा वगैरह आपको नहीं मिलता है यहाँ पे, तो वो एक चीज़ है। और यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट दी गई है, ये दिख रही होगी आपको। यहाँ पे टर्न इंडिकेटर देखने को मिलेगा। साइड में इधर आपको फ्यूल फिलर कैप देखने को मिल जाएगा और रियर में आपको दो पार्किंग सेंसर देखने को मिल जाते हैं जो कि यहाँ दिए गए हैं। और बैक कैमरा आप लगवा सकते हैं आफ्टर मार्केट जाके, तो उसका भी कोई इश्यू नहीं है। सारी बेसिक चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। मेन खास बात इसमें है iCNG। iCNG में इसका बोर्ड खोल के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल रहा है, मतलब XM variant में आपको रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। और अगेन iCNG की बैजिंग आपको इधर देखने को मिलती है, ये दी गई है, तो वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है। ये है इसका बूट, और बूट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको काफ़ी डिसेंट अमाउंट का बूट मिलता है। एक चीज़ मैं बता दूँ, सबसे ज़्यादा Value for money ये कार कैसे है, क्योंकि इस सेगमेंट में अगर आप सीएनजी लेते हैं तो आपको बूट स्पेस बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। यहाँ पे टाटा की नई टेक्नोलॉजी जो कि iCNG twin cylinder technology है, वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सिलेंडर इसके इसके नीचे आपको देखने को मिलेंगे, जो कि ये दो सिलेंडर लगाए गए हैं, जिसकी मदद से आपका जो बूट स्पेस है ना वो काफ़ी बढ़ जाता है। वहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा, आप अपना सारा सामान आराम से इस पर रख सकते हैं। इतनी कुछ जगह मिलती है, देख लीजिए आप, काफ़ी अच्छा बूट स्पेस है। प्लस पार्सल ट्रे भी आपको देखने को मिल जाती है XM variant में। तो ये ओवरऑल चीज़ें काफ़ी इसको Value for money बना देती हैं। अब बढ़ते हैं इसके इंटीरियर की तरफ और बात करते हैं क्या क्या चीज़ें आपको मिलती हैं, और लास्ट में बात करूँगा कि क्यों ये सबसे ज़्यादा Value for money variant है। तो एक खास फीचर इसका जो 90 डिग्री डोर्स हैं वो अभी भी आपको देखने को मिलते हैं। ये जो वेरिएंट है, जैसे मैंने आपको बताया XM plus S variant है, इसमें आपको जो डोर हैंडल हैं वो पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाएंगे। मतलब जो सामने है फ्रंट, रियर और साइड में पूरा पियानो फिनिश देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको पावर विंडोज़ के कंट्रोल मिलेंगे, जो कि मिरर्स के भी कंट्रोल हैं। यहाँ पे आप इसे फोल्ड भी कर सकते हैं, ये फोल्ड हो गया मिरर, और ये आप इसे वापस अनफोल्ड भी कर सकते हैं यहीं से, प्लस एडजस्ट भी कर सकते हैं। पावर विंडोज़ के कंट्रोल यहाँ हैं और यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है। काफ़ी मतलब अगर मैं बात करूँ प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस आपको ऑन ऑफर करती है कार। और मतलब बूट में भी आप देखेंगे काफ़ी स्पेस है, अंदर भी डोर पॉकेट भी काफ़ी बड़े हैं, डिसेंट साइज़ के हैं। अब बढ़ते हैं इंटीरियर में, ग्लव बॉक्स वगैरह दिखाते हैं, वो भी काफ़ी बड़े हैं। तो ओवरऑल जो इसमें आपको जगह मिलती है वो काफ़ी अच्छी मिलती है। इंटीरियर में बढ़ते हैं, उसकी चीज़ें दिखाते हैं। इंटीरियर में सबसे पहले मैं सीट दिखा दूँ आपको। सीट में ना हाइट एडजस्टमेंट वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन सीट की जो कुशनिंग है वो काफ़ी अच्छी दी गई है। ब्लैक कलर की सीट्स आपको देखने को मिलती हैं।
वहीं अगर मैं बात करूं इसके स्टीयरिंग व्हील के बारे में तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको सारे इसके जो टच स्क्रीन के कंट्रोल्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे और लेफ्ट साइड में आपको ऑटोमेटिक वाइपर भी देखने को मिलता है। तो राइट साइड में बता दूं तो आपको ऑटोमेटिक हेडलैम्प भी देखने को मिल जाता है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है, ये फीचर्स आपको ऑटोमेटिक मिलते हैं। वहीं अगर बात करूँ इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो अब कुछ ऐसा आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है। इसमें लेफ्ट साइड आपको आरपीएम मीटर, राइट साइड आपको फ्यूल मीटर वगैरह मिलेगा, बीच में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी जो भी इसकी है। और मैं बता दूं अभी जैसे आप देख पाएंगे ये सीएनजी मोड पे है, तो सीएनजी का जो आपको फ्यूल है ना वो ऊपर देखने को मिल जाएगा इधर, और जो पेट्रोल है वो इधर दिखाएगा। ऑटोमेटिक कार स्विच कर लेती है अपने आप को, जैसे आप स्टार्ट करेंगे कार को थोड़ा देर बाद ये सीएनजी में कन्वर्ट हो जाएगी। वहीं अगर बात करूं टच स्क्रीन की तो डिसेंट आपको साइज़ देखने को मिलता है और टच रिस्पॉन्स वगैरह भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले दोनों मिलेगा। डैशबोर्ड का साइज़ कुछ ऐसा दिया गया है, काफ़ी अच्छा, मतलब जो क्वालिटी है ना वो आप देख पाएंगे डैशबोर्ड की काफ़ी अच्छी है। Altroz की बैजिंग इधर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश मिलेगी। और बात करूँ इसके एसी कंट्रोल की जो वेंट्स है ना ये काफ़ी अब प्रीमियम कर दिया गया है। एसी के बटन आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे जो कि सारे आ, टच से फील होते हैं, लेकिन हाँ टच नहीं है, बटन्स हैं, लेकिन डिज़ाइन काफ़ी अच्छा कर दिया गया है। वहीं यहाँ पे आपको ऑक्स पोर्ट देखने को मिलता है, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, इधर आप सामान वगैरह रख सकते हैं। यहाँ पे आपको इसका सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स देखने को मिलता है, आ, जो कि कुछ ऐसा है। वाइब्रेशन वगैरह आप देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं है, क्लच में भी बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं फील होगा। और एक चीज़ बता दूँ ना भाई, इसका क्लच का जो अभी है ना वेट, भाई काफ़ी लाइट क्लच है, मतलब एक बार अगर आप प्रेस करोगे तो बिल्कुल लाइट फील होगा आपको, वो काफ़ी अच्छी चीज़ है। वहीं अगर मैं बात करूं ग्लव बॉक्स की तो कुछ इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलेगा। मैं अगेन जैसे बता रहा था काफ़ी प्रैक्टिकल कार है, तो भर भर के जगह आपको दी गई है, सारी चीज़ें आप रख सकते हैं। सेंटर कंसोल कुछ ऐसा है, इसमें आपको आर्मरेस्ट नहीं मिलेगा तो आप आफ्टर मार्केट लगवा सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ मेन टॉकिंग पॉइंट की, जो है इसका Sunroof. यहाँ से आप खोल सकते हैं Sunroof, ये दिख रहा होगा आपको, ये बटन दी गई है, यहाँ से आप पूरी इसकी Sunroof ओपन कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये फीचर। Sunroof जैसी इस प्राइस सेगमेंट में आपको Sunroof भी ऑफर होते हैं, प्लस यहाँ पे लाइट्स की प्लेसमेंट है जो कि एलईडी है। राइट साइड आपको शेड देखने को मिल जाएगा, लेफ्ट साइड भी आपको शेड मिलेगा विद मिरर, और इसके जो ग्रैब हैंडल है वो दिए गए हैं, सॉफ्ट क्लोजर के साथ आते हैं। यही था ओवरऑल इसकी फ्रंट सीट की चीज़ें। फ्रंट सीट का कंफर्ट काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग राइड में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब बढ़ते हैं इसके रियर सीट की तरफ। रियर के डोर की एंट्री जैसे आपको बताया यहाँ मिलती है, इधर रियर का डोर है वो ओपन कर सकते हैं। नाइन्टी डिग्री आपको डोर ओपन होता ही है। यहाँ पे आपको ओवरऑल दिखा दूं, फिट एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है, मटेरियल काफ़ी अच्छे यूज़ किए गए हैं, पियानो ब्लैक फिनिश आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। अब बैठते हैं रियर सीट में। फ्रंट सीट मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, तो रियर सीट में आपको ठीक ठाक नी रूम मिलेगा, हेडरूम भी सफिशियंट है मेरे हिसाब से। और बता दूं मैं, Sunroof होने के बावजूद ना यहाँ पे आपको हेडरूम अच्छा देखने को मिलता है। आ, और वहीं पे आपको ग्रैब हैंडल वगैरह दिए गए हैं। बीच में आपको इधर कोई भी आ, जो आर्मरेस्ट है वो नहीं मिलेगा, काफ़ी सिंपल सा है इसका रियर। ओवरऑल रियर का सीट का कंफर्ट भी काफ़ी अच्छा है। फ्रंट सीट मेरे हिसाब से एडजस्टेड है, तो आपको सफिशियंट अमाउंट का जो रियर का स्पेस है वो भी ऑन ऑफर हो जाता है। इधर आपको रियर एसी वेंट वगैरह नहीं देखने को मिलते हैं।
तो यही थी बात ही कुछ इसकी इंटीरियर की। अब चलते हैं बाहर और मैं बात करता हूँ कुछ ऐसे पॉइंट की क्यों आपको Altroz का XM plus S variant लेना चाहिए जो कि iCNG में आता है। सो, सबसे पहला पॉइंट है Altroz को चूज़ करने का रीज़न इसका माइलेज। जी हाँ, iCNG में ये आपको लगभग 26 का माइलेज क्लेम करेगी। तो पहला पॉइंट हो जाता है आपको Altroz iCNG चूज़ करने का इसका माइलेज। दूसरा है इसका प्राइस पॉइंट। जैसे मैंने आपको बताया आठ लाख पचास हज़ार रुपये एक्स शोरूम मिलती है और ऑन रोड लगभग ये दस लाख रुपए की जाएगी। तो दस लाख रुपए में आपको एक परफेक्ट कार मिलती है जो कि आपको फैमिली को सेफ ट्रेवल कराएगी और आपको इस प्राइस सेगमेंट में एक अच्छी कार ऑफर हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट की मैं बात करूं, इसमें आपको जैसे जो फीचर्स मिलते हैं, टच स्क्रीन देखने को मिल जाता है, व्हील्स में आपको व्हील कैप देखने को मिल जाएंगे, Sunroof आपको ऑन ऑफर होती है। तो ओवरऑल इसका इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है, प्रीमियम दिखता है। आपको Altroz इसलिए चूज़ करनी चाहिए कि इसमें फीचर्स आपको सफिशियंट मिलते हैं। जो एक्स्ट्रा फीचर्स हैं जैसे एलॉय व्हील्स आप कंपनी से लगवा सकते हैं, रियर कैमरा भी आप आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिला के एक अच्छा पैकेज इसे बना देती हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो मेजर टॉकिंग पॉइंट है इसकी सेफ्टी। जी हाँ, मेजर टॉकिंग पॉइंट सेफ्टी इसलिए है कि ये आपको 5 स्टार रेटेड कार दी गई है, तो आपको जो फैमिली है आपकी वो काफ़ी कंफर्टेबल भी रहेगी, एक सेफ भी फील होगी। और जो इसका प्राइस सेगमेंट है, जैसे मैंने आपको बताया 10 लाख रुपए तक में ये कार आपको पड़ेगी, तो वो भी काफ़ी अच्छा प्राइस ब्रैकेट है। और इसमें आपको सीएनजी जो कि माइलेज का प्रॉब्लम होता है वो भी आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। बूट स्पेस भी इसका एक मेजर टॉकिंग पॉइंट है, वो आपको काफ़ी अच्छा मिलेगा, मतलब सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस ऑफर होता है। तो ओवरऑल यही सारी चीज़ें थी क्यों आपको Altroz का XM plus S variant choose करना चाहिए। काफ़ी अच्छी प्राइसिंग में आता है। कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपका क्या मानना है Altroz के ये वेरिएंट के बारे में। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, और किसी कार की अगर आपको रिव्यू चेक करना है, देखना है, तो वो हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में।